ये तीनों चीजें हमने पढ़नी है इसमें। आज शुरू कर रही हूं नाउन का बेसिक। अब ये नाउन का बेसिक क्या है मैम? अभी तक मैंने आपको सिर्फ इतना सा बताया है, नाउन का मतलब किसी भी चीज का, पर इसका परिवार भी है, उसे हम नाउन का बेसिक कहते हैं। परिवार से क्या मतलब है मैम आपका? नाउन की बेसिक दो टाइप्स होती हैं, या यूं मान लो नाउन के दो बच्चे हैं भाई। एक का नाम है काउंटेबल नाउन और दूसरे का नाम है अनकाउंटेबल नाउन। अब काउंटेबल नाउन के आगे तीन बच्चे हैं, पहला कॉमन, दूसरा प्रॉपर, तीसरा कलेक्टिव। कलेक्टिव नाउन का आगे एक बच्चा है, noun of multitude. Uncountable noun के दो, एब्स्ट्रैक्ट और मटेरियल। इन्होंने आगे विवाह नहीं किया, नो बच्चे, यहीं पे समाप्त हो गया परिवार। मल्टीट्यूड के आगे कुछ नहीं है। हाँ, आजकल इन दोनों के बीच में कंपाउंड नाउन पढ़ाया जाने लगा है, क्योंकि पेपर में आने लगा है। कंपाउंड नाउन का मतलब जहां ये दोनों जुड़ के एक बन जाएं, कंपाउंड का मतलब संयुक्त होता है, तो इन दोनों के बीच में लिख दिया है। यानी आप यूं मान लो नाउन की तीन टाइप है बेसिकली, काउंटेबल, अनकाउंटेबल और कंपाउंड। काउंटेबल का परिवार है, अनकाउंटेबल का परिवार है, कंपाउंड मोदी जी हैं, सबको अपने अंदर समेट लिया है। जब मन करता है उठाते हैं, कुर्सी से भगा देते हैं, दूसरे को बिठा देते हैं। समझ गए ना तुम कहाँ जा रही हूं मैं? हाँ, कई लोग तो बड़े खुश हुए हैं, ओ हो गया खट्टर निपटी बात। हाँ ठीक हो गया ना, बहुतों को लग रहा है पाँच छह महीने के मेहमान है जनाब। चलो, तो कंपाउंड नाउन बीच में आ गया हमारा, इसे कहते हैं नाउन का बेसिक। इन सारी टाइप्स को पढ़ना, समझना और सेंटेंस में पहचान पाना आपका रिजल्ट तक जाएगा। मतलब देखते ही आपको पता लगे ये काउंटेबल है कि नहीं, देखते ही पता लगे ये अनकाउंटेबल है कि नहीं, देखते ही पता लगे ये कलेक्टिव है या नहीं, देखते ही पता लगे ये एब्स्ट्रैक्ट है या नहीं। ये चीज पढ़ा रही हूं, अब शुरू करूं?